सुनार के यहाँ से जब भी हम कोई ज्वेलरी लेते हैं तो किसी न किसी पाउच में मिलती है। तो अगर आपके घर में भी इस तरह का पाउच है तो इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो आज इसी का मैं दो बहुत अच्छा यूज बताऊंगी, जिससे आपका घर भी सजेगा और आपका पैसा भी बचेगा। ऐसे ये पाउच हर घर में आता है, लेकिन ज़्यादातर हम क्या करते हैं, फेंक देते हैं। लेकिन आज मैं इसका बहुत अच्छा यूज बताऊंगी। बहुत ही सिंपल सा ट्रिक है, बहुत ही आसान है, लेकिन इससे जो तैयार होगा वो काफ़ी महंगा दिखेगा और बहुत ही सुंदर दिखेगा। तो इस तरह का हमें पाउच चाहिए और इसका जो नाम लिखा रहता है, लेबल लगा रहता है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि एक ही तरफ रहता है ये। इसी के साथ में मैंने लिया है ये मिट्टी की छोटी सी मटकी। मटकी है या फिर छोटा सा कुल्हड़ है, जो भी कहिए इसको, तो मिट्टी की है। तो मैं यहाँ पर इस तरह की मिट्टी की मटकी ली हूँ। आप कोई प्लास्टिक का या फिर दफ्ती का डिब्बा भी ले सकते हैं, थोड़ा सा ऐसे हाइट में रहे। तो मैं तो इसी मटकी को ही ली हूँ, इसका भी यूज मैं इसमें कर ले रही हूँ। तो इस पाउच में इस मटकी को डाल देंगे। तो आप जो भी प्लास्टिक या फिर दफ्ती का डिब्बा लीजिए, ये ध्यान में रख के लीजिए कि पाउच में आ जाए और हाइट उसका थोड़ा सा रहे, जैसे आपका पाउच है उसके हिसाब से रहे। तो ये देखिए इस तरह से इसमें आ गया है। अब इस पाउच का मैं आपको दो यूज बताऊंगी, इस पाउच और इस मटके का दो यूज बताऊंगी। एक तो क्या है कि जैसे हम किचन में काम करते हैं और कभी पैसे की ज़रूरत पड़ जाती है कि किसी को पैसा देना है तो बार-बार जाके अलमीरा खोलना पड़ता है, निकालना पड़ता है। तो इसके लिए क्या कीजिए, इसमें आप कुछ पैसे ऐसे डाल दीजिए, नोट या फिर सिक्का डालकर, और इसको ऐसे करके किचन में ही कहीं पर ऐसे हैंग कर दीजिए। तो कोई समझ ही नहीं पाएगा कि इसमें पैसा है कि क्या है। और जब भी आपको ज़रूरत लगे तो निकालिए और दे दीजिए। अब इसका दूसरा यूज क्या है कि इस तरह का फ्लावर मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। कहीं भी आप फ्लावर के शॉप पर जाइए तो इस तरह का मिल जाता है, ऐसे इसमें लगा रहता है। तो इसको इसमें लगा दीजिए और इस तरह से आप इसको टेबल पर कहीं भी रख दीजिए, तो ये देखने में बहुत सुंदर लगेगा। और चाहे तो इसका नॉट भी लगा दीजिए, लेकिन मैं ऐसे ही रखना ज़्यादा पसंद करती हूँ, ऐसे देखने में ज़्यादा अच्छा लगता है। आप चाहे तो नॉट भी लगा सकते हैं। इस तरह से किसी भी टेबल पर इसको रख दीजिए, आपके रूम की खूबसूरती बढ़ जाएगी। अब अगर आप इसको रखना नहीं चाहते हैं टेबल पर, तो फिर क्या कीजिए, ये दोनों टंगन को पकड़कर ऐसे पीछे की तरफ ले जाइए, ये देखिए। और अब इसको हैंग कर दीजिए कहीं भी। मैं हैंग करके दिखा रही हूँ। तो इस तरह से मैंने देखिए इसको हैंग कर दिया है, देखने में कितना सुंदर लग रहा है। तो इस तरह से आपका घर भी सुंदर दिखेगा और ज्वेलरी वाले पाउच का भी बहुत अच्छा यूज हो जाएगा। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है, कोई भी इसको देखकर नहीं जान पाएगा कि सुनार के यहाँ से लाए हुए पाउच से हम इसको बनाए हैं। तो दोस्तों आपको ये आइडिया पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।